अगर मैं आपसे बोलूँ कि गाजर का हलवा बनाएँगे पंद्रह मिनट में तो क्या आप यकीन करेंगे? नहीं करिएगा, क्योंकि पंद्रह मिनट में नहीं बन पाएगा गाजर का हलवा। लेकिन हाँ तीस मिनट में ट्राई कर सकते हैं गाजर का हलवा बनाने की। तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी? न्यू ईयर आ चुका है आप सभी को मेरी तरफ से, Bundelkhand Sisters की तरफ से नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद। और नए साल में मैंने बनाया था गाजर का हलवा। तो चलिए शुरुआत करते हैं गाजर का हलवा की, जिसको हम बिना कद्दूकस किए, बिना खोबे के और बिना milkpowder के बनाएंगे। एक किलो गाजर ले ली है। अब उसके बाद लेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स, अपना मनपसंद कोई भी ले सकते हैं। किशमिश, काजू और बादाम मैंने लिया, आठ दस काजू लिए हैं और आठ दस ही बादाम जिनको मैंने कट कर लिया है। और उसके बाद सबसे पहले हमें गाजरों को साफ़ कर लेना है। तो पहले इसको मैं छीलूँगी और उसके बाद इसको धो लूँगी। तो इनको सबसे पहले गाजरों को कट कर लेना है। गोल शेप में मैं कट कर रही हूँ, आप चाहे तो बीच से कट लगाकर हल्का लंबा भी कट कर सकते हैं। और उसके बाद जब ये सभी कट हो जाएं तो अब मैं कुकर का कर रही हूँ इस्तेमाल। तो कुकर को चढ़ा दीजिए गैस पे। तो जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो हम स्लो आंच में और घी से पहले फ्राई कर लेंगे। तो सभी ड्राई फ्रूट्स को पहले मैंने किशमिश को फ्राई कर लिया है, थोड़ा सा तेल में, थोड़ा सा घी मैंने ऐड किया है। और उसके बाद किशमिश जब फ्राई हो गई हैं तो फिर इसमें मैंने काजू और बादाम को भी फ्राई कर लिया है। उसके बाद मैंने यानी कि जो घी डाला था बस मैंने शुरू में ही डाला था जब किशमिश तली है, और जो बचे हुए घी से मैंने काजू बादाम को फ्राई कर लिया है। और अब इसमें हमें फिर से ले लेना है घी, एक चम्मच। तो घी मैंने बहुत ज़्यादा नहीं डाला था, डेढ़ चम्मच में ही मैंने हलवा बना लिया था। आप चाहें तो ज़्यादा भी कर सकते हैं। और उसके बाद इलायची, तीन इलायची को कूट कर मैंने इसमें ऐड कर दिया। अगर इलायची पाउडर है, आप इलायची पाउडर का इस्तेमाल करने वाले हैं तो आप बाद में ऐड कर सकते हैं, हलवा जब बन जाए उसके बाद। और उसमें फिर हमें ऐड कर देना है गाजरों को। तो अभी गाजर को हमें कर लेना है घी में हल्का सा फ्राई। जब ये फ्राई हो जाएंगे गाजर तब इसमें ऐड कर लेना है आधा लीटर दूध में ऐड कर रही हूँ। अपना मनपसंद कोई भी ऐड कर सकते हैं, फुल क्रीम, काउ मिल्क या टोन। तो मुझे टोन मिला था तो मैंने टोन ही ऐड कर दिया है। और अब इसमें लगा लेना है सीटी। तो टोटल तीन सीटी मैं इसमें लगाऊंगी, एक तेज में और दो स्लो में। तो तीन सीटी के बाद कुकर को मैंने खुद से ठंडा होने दिया है। और अब हम मैशर की मदद से गाजरों को मैश कर लेंगे। तो इनको बहुत अच्छे से मैश कर लेना है। और अगर आपको लगता है कि दूध आपको ज़्यादा लग रहा है तो आप चाहें तो दूध कम भी कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि खोबे का इस्तेमाल हम बिल्कुल भी मावा नहीं यूज़ कर रहे हैं, ना ही milkpowder यूज़ कर रहे हैं, और घी भी मैंने बहुत कम लिया है, इसलिए दूध मैंने आधा लीटर रखा है। और उसके बाद इसको अच्छे से मैश कर लेना है। अब तेज़ कर लीजिए गैस को, फिर से जला लीजिए। गैस अभी बंद थी। और उसके बाद इसको तेज़ आंच में थोड़ी देर अच्छे से चम्मच की मदद से चलाते हुए पका लेना है। और जब दूध की क्वांटिटी यानी कि आप देखेंगे दूध इसमें अच्छे से बन गया है, भुंज गया है, दूध की क्वांटिटी आधी रह गई है, तब हम इसमें ऐड कर देंगे चीनी। तो दो कप चीनी का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा बड़ा कप चीनी ना लें। और दो कप से भी आप बिल्कुल भी ज़्यादा एक्स्ट्रा चीनी इसमें ना इस्तेमाल करें, क्योंकि दो कप में ही इसकी मिठास एकदम परफेक्ट थी। और उसके बाद इसको हमें अच्छे से भून लेना है चीनी डालने के बाद।
तो बस गाजर का हलवा बिल्कुल तैयार है। हमें पाँच मिनट इसको और भूनना ये बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा। अब मैं इसमें बहुत थोड़ा सा घी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि आपने देखा होगा कि मैंने अभी तक इसमें ज़्यादा घी नहीं ऐड किया है। और फिर उसके बाद जो ड्राई फ्रूट्स हमने घी में फ्राई करके रखे थे वो भी ऐड कर देना है। और सर्दी इतनी ज़्यादा है कि ये ड्राई फ्रूट्स भी आपस में चिपक गए हैं। बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है, बहुत अच्छा मौसम है। अगर आप चाय पीना पसंद करते हैं तो ये मौसम तो भाई आप ही के लिए है। चाय कॉफ़ी का मज़ा ही कुछ और है इतनी ठंड में पीने में। और उसके बाद अब हम गर्मा गर्म हलवा बिल्कुल रेडी हो गया है, क्योंकि हमने इसमें कोई भी मावा या ज़्यादा घी का इस्तेमाल नहीं किया और फुल क्रीम दूध का भी इस्तेमाल नहीं किया है। तो बढ़िया सा एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालते हैं इसमें। तो यहाँ पे मैं डालूँगी वाइट चॉकलेट, यानी कि मैंने ली है मिल्की बार। आप चाहें तो अगर वाइट चॉकलेट कंपाउंड है आपके पास तो वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो टोटल तीन ली है मैंने, दस रुपये वाली, तो दो मैं इसमें तोड़ कर ऐड करूँगी और बढ़िया से मिक्स कर लीजिए। और आप देखेंगे कि जैसे ही इसमें वाइट चॉकलेट ऐड होगी इसका कलर बिल्कुल ही चेंज हो जाएगा और खुशबू, टेस्ट, कलर सब कुछ बहुत ही अच्छा। एक बार ज़रूर ट्राई करिए मिल्की बार के साथ, वाइट चॉकलेट के साथ इतना अच्छा टेस्ट आता है गाजर का हलवा का, बहुत ही बढ़िया टेस्ट। तो एकदम कम सामान और कम समय में बनने वाला गाजर का हलवा तैयार हो चुका है। रेसिपी पसंद आई हो, वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा और एक बार वाइट चॉकलेट से ज़रूर ट्राई करें मिल्की बार के साथ। तो दो चॉकलेट मैंने इसमें ऐड कर दी थी और एक मैंने बचा ली थी, तो मैं आपको बाद में इसमें उसको गार्निश करके दिखाऊंगी जिससे वो हमें खोए जैसा लगता है। तो जो बचे हुए थोड़े से ड्राई फ्रूट से मैं गार्निश कर रही हूँ, बाद में छिल्ली की मदद से चॉकलेट को इसमें क्रश कर कर जिस तरीके से हम सब्जियाँ छीलते उसी तरीके से ऐड कर देना है। तो पसंद आई हो रेसिपी प्लीज़ प्लीज़ लाइक करिए वीडियो को। और तीस मिनट में बन के तैयार है गर्मा गर्म गाजर का हलवा। मैं हूँ आपकी अपनी होस्ट सबिया, फिर से आऊँगी एक बहुत अच्छी रेसिपी के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।